Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी Intraday analysis शेयर करूंगा जिसमें कम से कम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो 1:2 या फिर इससे ज़्यादा का होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग उन स्टॉक्स को डिस्कस कर लेते हैं जिसे मैंने आप लोगों के साथ आज के Intraday सेशन के लिए शेयर किया था। तो आज के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक था कोटक बैंक। इसके अंदर आज हम लोग को कहीं पर भी एक परफेक्ट ब्रेकआउट देखने के लिए नहीं मिला जैसा हम लोगों ने प्लान किया था, तो इसीलिए आज इसके अंदर हम लोग को कोई भी Intraday ट्रेड करने का मौका नहीं मिला है। और आज के लिए ट्रेडर्स मेरा दूसरा Intraday स्टॉक था ल्यूपिन। इसके अंदर आज हम लोग को बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने के लिए मिला लगभग 11-15 के आसपास में। और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि आज का ये हाई बनाया है लगभग 710 के अराउंड में, यानी कि जो हमारा टारगेट था उसको ये एग्जैक्टली अचीव किया है। तो I hope आप सभी लोगों ने इसके अंदर एक बेहतरीन प्रॉफिट जनरेट किया होगा। इनफैक्ट ल्यूपिन के अंदर हम लोग देख सकते हैं कि ब्रेकआउट आने से पहले ये बार बार 705 पे जा करके रेजिस्टेंस फेस कर रहा था और कोई भी स्टॉक जितना देर तक कंसोलिडेशन करता है लाइव मार्केट के अंदर उतना ज़्यादा वो बहुत ही अच्छा मोमेंटम हम लोग को प्रोवाइड करता है। और इसीलिए यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि जैसे ही हम लोग को ब्रेकआउट देखने के लिए मिला उसके बाद ये बहुत ही जल्दी हमारे टारगेट तक पहुंच चुका था। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा तीसरा Intraday स्टॉक था यूबीएल। यूबीएल के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हम लोग को एक परफेक्ट ब्रेकआउट देखने के लिए मिला था, यानी कि कैंडल क्लोजिंग देखने के लिए मिला था 1450 के ऊपर, जहां पर हम लोग को बाई करना था। और उसके बाद इसके अंदर भी हम लोग देख सकते हैं कि हमारा जो टारगेट है वो सक्सेसफुली अचीव हुआ है। और ट्रेडर्स कल के ही वीडियो मैंने आप लोगों को बता दिया था कि हम लोग को 15 मिनट टाइम फ्रेम में जब क्लोजिंग मिल जाए इसके अंदर तभी अपने ट्रेड को इनिशिएट करना है, क्योंकि हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत बार इसके अंदर हम लोग को फॉल्स ब्रेकआउट भी देखने के लिए मिला था। और कल के ही वीडियो मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर आप लोग 5 मिनट के कैंडल क्लोजिंग पर अपने ट्रेड को इनिशिएट भी कर देते हैं, लेकिन अगर 15 मिनट का कैंडल नहीं क्लोजिंग देता है अपने रेजिस्टेंस के ऊपर, तो उसी समय उस ट्रेड के अंदर से आप लोग कॉस्ट प्राइस के आसपास में ही निकल जाया कीजिए। और हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे ही हम लोग को 15 मिनट के टाइम फ्रेम में एक अच्छा खासा ब्रेकआउट यहाँ पर देखने के लिए मिला है, उसके बाद इसके अंदर एक बहुत ही अच्छा मोमेंटम भी जनरेट हुआ है और ये जाकर के हमारे टारगेट को सक्सेसफुली अचीव किया है। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक था टाटा केमिकल्स। इसके अंदर ट्रेडर्स आज पूरे दिन हम लोग को बहुत ही कम वॉल्यूम में ट्रेड होता हुआ नजर आया है। हालांकि लास्ट के Intraday सेशन में हम लोग देख सकते हैं कि ये अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता हुआ दिख रहा था, लेकिन 3 बजे के बाद वैसे भी हम लोग Intraday ट्रेडिंग नहीं करते हैं तो इसके अंदर कोई भी ट्रेड सेलिंग साइड में नहीं बनता था। हालांकि जिन लोगों ने भी इसके अंदर बाई साइड में अपने ट्रेड को इनिशिएट किया होगा, जब इसने अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया तो उन लोगों ने अपने इस ट्रेड को ब्रेक इवन पर ही क्लोज किया होगा, क्योंकि हम लोग देख सकते हैं कि 3 बजे के आसपास तक ये 949, 948 के आसपास में ही मूव करता हुआ हम लोग को दिख रहा है। तो ट्रेडर्स आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि क्या आप लोगों ने इस स्टॉक के अंदर कोई भी ट्रेड इनिशिएट किया था या फिर नहीं किया था।
और ट्रेडर्स आज के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक था सिप्ला। इसके अंदर ट्रेडर्स आज हम लोग को स्टॉप लॉस हिट हुआ है। हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर हम लोग को आज बहुत ही परफेक्ट ब्रेकडाउन देखने के लिए मिला था। उसके बाद इसके अंदर एक बहुत ही अच्छा खासा रिटेस्टिंग भी होता हुआ नजर आया था, लेकिन फिर हम लोग देख सकते हैं कि ये अपने इस ब्रेकआउट को सस्टेन नहीं कर पाया और जा करके हमारे स्टॉप लॉस को हिट कर गया। तो सिप्ला ट्रेडर्स आज हमारे लिए एक लूजिंग Intraday स्टॉक रहा है। आई होप आप सभी का इसके अंदर बहुत ज्यादा लॉस नहीं हुआ होगा। और आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक था डाबर। डाबर के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हम लोग को एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने के लिए मिला था, लेकिन उसके बाद इसके अंदर जिस तरह का मोमेंटम हम लोगों ने एक्सपेक्ट किया था वैसा देखने के लिए नहीं मिला है और पूरे दिन ये अपने इसी रेजिस्टेंस के आसपास में कंसोलिडेट करते हुए हम लोग को नजर आ रहा है। तो इसके अंदर भी जिन लोगों ने भी कोई भी ट्रेड इनिशिएट किया होगा या तो इसके अंदर से हल्का प्रॉफिट में हटे होंगे या फिर ब्रेक इवेंट पर ही अपने ट्रेड को क्लोजिंग दिए होंगे। और ट्रेडर्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि डाबर अब फिर से अपने एक और रेजिस्टेंस के आसपास में पहुंच चुका है। तो ऐसे में कल के लिए भी आप लोग इसे अपने रडार पर रख सकते हैं। अगर कल ये अपने आज के हाई को क्रॉस करता है यानी कि 528.5 के ऊपर में निकलता है तो आप लोग फिर इसके अंदर बाई साइड के ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग देख सकते हैं कि आज ये अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट देने के बाद बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट किया है। तो ऐसे में कल अगर मोमेंटम आता है और ये अपने इस रेजिस्टेंस को तोड़ देता है तो फिर इसके अंदर हम लोग को एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। तो ट्रेडर्स आप लोगों को इसे 528.5 के ऊपर में बाई करना रहेगा कल, और हम लोग अपना टारगेट को चेंज करके अब 533 कर चुके हैं। और अगर बात करें स्टॉप लॉस का तो स्टॉप लॉस आप लोग 526.3 के आसपास में रख सकते हैं। तो ट्रेडर्स डाबर को आप लोग कल के लिए भी अपने रडार पर रख लीजिएगा, जो लेवल्स है वो मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर अपडेट कर दिया है। तो ट्रेडर्स कल जितने भी Intraday stocks की एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था उसमें से दो में आज हम लोग को अपना टारगेट अचीव होता हुआ नजर आया है, यानी कि यूबीएल और लुपिन के अंदर। कोटक बैंक में हम लोग को कोई भी ट्रेड देखने के लिए नहीं मिला है और सिप्ला के अंदर हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है। और बात करें डाबर और टाटा केमिकल्स का तो इसके अंदर हम लोग को ब्रेकआउट तो जरूर देखने के लिए मिला था, लेकिन ब्रेकआउट के बाद इन दोनों के अंदर हम लोग को हल्का सा कंसोलिडेशन होता हुआ ही नजर आया है। तो ओवरऑल बात करें तो आज दो Intraday stocks में हमारा टारगेट अचीव हुआ है और एक Intraday स्टॉक में हम लोगों ने स्टॉप लॉस को हिट किया है। तो आई होप ट्रेडर्स आपको मेरी एनालिसिस पसंद आ रही होगी, इसीलिए अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जरूर इसे लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में आप लोग मेरे TELEGRAM CHANNEL को भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर भी मैं आप लोगों के साथ stockmarket से जुड़े हुए कुछ अपडेट्स, साथ ही में लाइव मार्केट में भी Intraday चार्ट एनालिसिस शेयर करता हूँ। आज भी मैंने यहाँ पर आप लोगों के साथ औरो फार्मा का Intraday चार्ट एनालिसिस शेयर किया था और हम लोग देख सकते हैं कि औरो फार्मा के अंदर हम लोग को कितना अच्छा मोमेंटम आज देखने के लिए मिला है। आई होप आप सभी लोगों ने इस मोमेंटम को कैच किया होगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने आप लोगों को लेवल्स भी लिख करके बता दिया था कि हम लोग को 592 के ऊपर में बाई करना है और बाई तभी करना है जब ये अपने ब्रेकआउट को सस्टेन करे। बात करें इसको शेयर करने के पीछे का रीजन का, तो हम लोग देख सकते हैं कि स्टार्टिंग में इसके अंदर एक हल्का सा फॉल होता हुआ नजर आया था, लेकिन 15 मिनट का जो कैंडल क्लोजिंग था वो बहुत ही ज़्यादा ऊपर में हुआ था, यानी कि एक बहुत बड़े रेड को ये ग्रीन कैंडल में कन्वर्ट किया था और फिर अपने रजिस्टेंस के पास में जा करके ये हल्का सा कंसोलिडेट कर रहा था। और इसी कारण से मैंने आप लोगों के साथ ये Intraday चार्ट एनालिसिस भी शेयर किया था, क्योंकि कल के ही वीडियो में मैंने आप लोगों को बता दिया था कि औरो फार्मा भी मेरे रडार पर कल रहने वाला है। उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि एक अच्छा खासा ब्रेकआउट होते हुए नजर आया, जिसको ये बहुत ही अच्छी तरह से रीटेस्ट भी लिया। फिर एक ग्रीन कैंडल बना करके यहाँ पर हम लोग को कंफर्मेशन देखने के लिए मिला और उसके बाद इसके अंदर हम लोग एक बेहतरीन रैली कैच कर सकते थे। तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि औरो फार्मा के अंदर आप में से कितने सारे लोगों ने कोई भी ट्रेड इनिशिएट किया था। तो मैंने अपने TELEGRAM CHANNEL का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों के लिए प्रोवाइड कर दिया है, वहां से आप लोग इसे ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स, बहुत सारे लोग मेरे TELEGRAM CHANNEL को जो ज्वाइन किए हुए हैं उन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इसीलिए मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है वो लोग पहले इसे सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। मैं आप सभी लोगों से ये कहना चाहूँगा कि मार्केट के अंदर हर दिन हम लोग को सेम मोमेंटम देखने के लिए नहीं मिलता है। फ्राइडे के दिन ट्रेडर्स हम लोगों ने छः Intraday stocks के अंदर अब प्रॉफिट जनरेट किया था। साथ ही में कल का बात करें तो कल भी हमारे तीन स्टॉक्स ने टारगेट को अचीव किया था। आज हम लोग देख सकते हैं कि एक Intraday स्टॉक के अंदर हमारा स्टॉप लॉस भी हिट हुआ है। तो कभी-कभी ऐसा रहता है कि हम लोग को अपने ट्रेड में एंट्री लेते हुए बहुत ही तुरंत टारगेट अचीव हो जाता है, कभी-कभी हम लोग को एक या दो घंटे वेट करना पड़ता है और किसी-किसी दिन हमारा स्टॉप लॉस भी हिट होता है। और इसीलिए हम लोग हर एक ट्रेड में अपने स्टॉप लॉस को भी मेंशन करते हैं। और ट्रेडर्स, स्टॉप लॉस हर किसी का हिट होता है। अगर आप लोग इंटरनेट पर सर्च कीजिएगा कि जो आज तक का वर्ल्ड का सबसे बेस्ट ट्रेडर है उन लोगों का एक्यूरेसी कितना है, तो आप लोगों को आंसर मिलेगा कि 60 टू 70% का ही एक्यूरेसी एक बेहतरीन ट्रेडर भी मेंटेन कर पाता है। और इसीलिए रिस्क मैनेजमेंट हमेशा बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है। और यही कारण है कि मैं भी अपने वीडियो में उन्हीं स्टॉक्स के एनालिसिस आप लोगों के साथ शेयर करता हूं जिनके अंदर वन इज टू टू का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हम लोग को मिल रहा होता है। तो अगर आज का दिन आप लोगों का स्टॉप लॉस भी हिट हुआ है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि मुझे पता है कि अगर स्टॉप लॉस भी हिट होता है हम लोग का किसी भी ट्रेड में तो उसे हम लोग अगले ट्रेड में कवर ही नहीं करते हैं, बल्कि ओवरऑल और भी ज्यादा प्रॉफिट जनरेट करते हैं। तो चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे हम लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक रहेगा टाटा मोटर्स। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा यहाँ पर हम लोग को ट्रायंगल पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि कल इसके अंदर हम लोग को आइदर साइड में ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन दोनों देखने के लिए मिल सकता है। अगर कल ये अपने इस सपोर्ट जोन को ब्रेक करता है, जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि ये ऑलरेडी बार-बार सपोर्ट लेता हुआ हम लोग को नजर आ रहा है, तो उस केस में हम लोग इसके अंदर सेल साइड का ट्रेड को इनिशिएट करेंगे। लेकिन अगर कल ये ऊपर में जा करके और अपने इस रेजिस्टेंस वाले ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है, जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि आज भी ये जिसको ब्रेक करने का बहुत बार ट्राई कर चुका है ऑलरेडी, तो कल ब्रेकआउट आने के बाद इसके अंदर हम लोग बाई साइड के ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स टाटा मोटर्स के अंदर दोनों साइड का जो लेवल्स है वो मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा या फिर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं।
लेकिन बेटर यही रहेगा कि आप लोग भी मेरी तरह सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ड्रॉ कर लीजिए ताकि लाइव मार्केट में आप लोग और भी ज़्यादा क्लैरिटी के साथ अपने ट्रेड्स को एग्जीक्यूट कर पाएँ। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा दूसरा Intraday स्टॉक रहेगा रिलायंस। रिलायंस के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये अपने इस ट्रेंड लाइन पर बहुत बार ऑलरेडी सपोर्ट ले चुका है और यहीं से इसके अंदर हर बार एक अच्छा खासा स्ट्रेंथ में बाइंग हम लोग को देखने के लिए मिलता है। तो आज के लास्ट Intraday सेशन में भी हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर एक अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ इसी सपोर्ट वाले ट्रेंड लाइन से बाइंग हम लोग को देखने के लिए मिला है और ये अपने रेजिस्टेंस जोन के आसपास में जाकर के आज क्लोजिंग दिया है, जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि ऑलरेडी ये एक दो बार रेजिस्टेंस फेस कर चुका है। तो ऐसे में कल अगर ये 2380 को ब्रेक कर देता है तो हम लोग को इसके अंदर एक अच्छा खासा बाई साइड में Intraday ट्रेड मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स इसे आप लोग जरूर अपने रडार पर रखिएगा। इसका जो लेवल्स है वो मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा एचसीएल टेक। एचसीएल टेक के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये अपने इस ट्रेंड लाइन पर बार बार सपोर्ट लेता हुआ हम लोग को नजर आ रहा है। बात करें आज का तो आज भी हम लोग देख सकते हैं कि ये यहीं पर आकर के सपोर्ट लिया है और फिर इसके अंदर पूरे दिन हम लोग को एक अच्छा खासा कंसोलिडेशन होता हुआ नजर आया है। तो ऐसे में कल अगर हल्का सा भी वीकनेस इस स्टॉक के अंदर में नजर आता है और ये नीचे में आकर के अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है तो फिर डेफिनेटली इसके अंदर हम लोग एक अच्छा खासा Intraday मूव को कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स एचसीएल टेक को भी जरूर आप लोग अपने रडार पर रखिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा स्कॉट्स। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक शानदार यहाँ पर ट्रायंगल पैटर्न हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा है और ये खुद को इसी ट्रायंगल पैटर्न के बीच में बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट कर रहा है। हम लोग देख सकते हैं कि ये इस ट्रेंड लाइन पर बार बार आकर के रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। आज भी अगर हम लोग बात करें तो यहीं से इसके अंदर हल्का सा सेलिंग होता हुआ नजर आया है और यहाँ पर हम लोग ये भी देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है इसी पर आकर के ये बार बार सपोर्ट लेता हुआ भी हम लोग को नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है तो फिर सेलिंग साइड में हम लोग को एक अच्छा खासा Intraday ट्रेड करने का मौका मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स इसे भी जरूर आप लोग अपने रडार पर रखिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा आखिरी Intraday स्टॉक रहेगा एचडीएफसी बैंक। इसका जो एनालिसिस है वो ऑलरेडी दो तीन बार पहले भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुका हूँ। इनफैक्ट आई होप कल आप लोगों ने इस वाले मूव को बहुत ही अच्छी तरह से कैच भी किया होगा। लेकिन आज हम लोग देख सकते हैं कि ये अपने इस जोन को बहुत ही अच्छी तरह से ब्रेकडाउन किया है और फिर से अपने इस ट्रेंड लाइन के आसपास में आकर के सपोर्ट ले रहा है, जहां पर ऑलरेडी हम लोग देख सकते हैं कि ये बहुत दिन से सपोर्ट लेता हुआ हम लोग को नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है, क्योंकि आज भी हम लोग देख सकते हैं कि लगभग तीन बार ये इसको ब्रेक करने का ट्राई किया है, तो उस केस में इसके अंदर हम लोग को सेलिंग साइड में एक अच्छा खासा Intraday मूव कैप्चर करने का मौका मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स एचडीएफसी बैंक को भी कल के लिए आप लोग जरूर अपने रडार पर रखिए। इसका जो लेवल्स है वो मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है। तो ट्रेडर्स कल के लिए आप लोग इन सारे stocks को अपने रडार पर रख सकते हैं और इन सब के अलावा भी कुछ ऐसे stocks हैं जो मेरे ऑलरेडी रडार पर है, जैसे कि M G L, Asian Paints। तो अगर इन सब stocks के अंदर कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिलता है तो उसकी एनालिसिस मैं आप लोगों के साथ अपने TELEGRAM CHANNEL पर शेयर कर दूंगा।
आप लोग इसे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम पर जाकर के द MarketVerse आप लोग सर्च कर सकते हैं और वहां से आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो आई होप ट्रेडर्स आपको मेरी आज की एनालिसिस पसंद आई होगी। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही में अगर आप लोग जानना चाहते हैं कि कैसे मैं अपने Intraday ट्रेड्स को सेलेक्ट करता हूं, कैसे उनके अंदर अपने लेवल्स को डिसाइड करता हूं, तो आप लोगों के लिए ये वाली वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, आप लोग इसे जरूर एक बार चेक कर लीजिएगा। आज के लिए ट्रेडर्स बस इतना ही, धन्यवाद।